स्वागते आप सभी का हमारे खास कारकरम में जहां हम बात करेंगे स्वास्थे के लिएकर जब भी ब्लेडर कंडिशन्स की बात आती है तब लगता है कि ये बेहत सामाने बात है हाला कि एक मेडिकल कंडिशन है लेकिन ऐसे भी बिलकुल भी परेशान या शर्मिन्दा होने की जरूरत नहीं है वो भी तब जब प्रॉपर ट्रीटमेंट उपलब्ध हो ओवर एक्टिव ब्लेडर सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है जिसमें किसी वैक्ति को अचानक इतनी तेज पेशाब महसूस होती है कि उसके लिए आप परिहा इस्थिती बन जाती है और इस वैक्ति के लिए पेशाब को रोख पाना या कंट्रूल कर पाना बेहत मुश्किल हो साथ ही एक जीवन का एक सामान्य हिस्सा नहीं है और ऐसा कुछ नहीं है जिसके बारे में आपको सोचना चाहिए यह सिर्फ एक मेडिकल कंडिशन है जिसका इलाज संभव है सबसे बड़ी चिनौती है ओ एबी को लेकर कि इस समस्या के बारे में जागरुकता बढ़ाना है और आज हम इसी OAB के इलाज और इसके प्रबंदन के बारे में सही जानकारी देने के लिए आए हैं और साथ ही हमारे साथ कुछ विशेशग्य हैं जो आपको देंगे OAB से जुड़ी जरूरी जानकारी इस विशेपर हमारे साथ चरचा करने के लिए मौजूद है एक्सपर् चले हमारे साथ जुर गए है डॉक्टर आशीश सैनी डारेक्टर और फाउंडर सीडियर कंसल्टेंट यूरोजी एन एंड्रोलोजी एक्सेल एडवांस्ट यूरोलोजी सेंटर नई दिली इसे के साथ आशीश सैनी ओवर एक्टिब लेडर ओवी मोटर संबंदी लक्षनो के सम्हू का नाम है क्या ओवर एक्टिव ब्लेडर ही यूरिनरी इनकॉंटिनेंस है बड़ा अच्छा सवाल किया आपने ब्लेडर जो है बेसिकली इंकॉंटिनेंस और और डिफरेंट टर्म से इंक बड़ा टर्म है जिसके अंडर ब्लैडर भी आता है इंकॉंटिनेंस मतलब कि यूरें जो है वह लीकेज हो जाना और ये पेंडर गॉंटिनेंस उन्स जो और इंकॉंटिनेंस और डूसरा लीकेज होता है अगर हमें यूरें की इच्छा हो रही है तो अजन्य सी के और इंकॉंटिनेंस गोर्जन्स और अजन्सरा अजन्स और और 2020 यह तो अगर आपको वर एक्टिवब乐ि रहे तो ये स्टिव इसमें आता है अर्जैंशी इन असारह स्ट्रेश्यी इन कॉंटिवेक्टिवां परडॉंस ने दृत जाना तो उसको हम पर एक्टी और यूजूली वो urine retention होता है, इसलिए इसको paradox कहते हैं, लेकिन urine retention होता है, लेकिन present करता है incontinence की, तो incontinence डिफरेंट तरीके हैं, जो अबने भी बताएं, और उसमें से एक जो urgency incontinence है, वो overactive bladder का प्रमुख कारण है, तो यह इसमें differentiation है। जोक्टर आशी सेनी, overactive bladder यानी OAB को diagnose करने के लिए कौन से medical test किये चाते हैं। frequency, urgency यह सब हो सकती है, तो एक bladder diary हम बनवाते हैं पेशिंट में, जिनमें की लिखा जाता है कि आपने कितना जो भी आपने fluid लिया, कित मात्रा में लिया और कितने से में लिया, तो 24 गंटे का उसमें एक तक्रिया करिया थी, जिसमें जितना भी आपने fluid लिया, उसको note करना हो यह कभी-कभी अगर bladder के अंदर पक्री हो सकती है, तो उसके कारण से भी इस तरह के symptoms आ सकते हैं, तो जो है stone disease को rule out करना होता है, इसके लावा हमें यह rule out करना पड़ता है कि कोई leakage जो है जो खासी के कारण यह stress urinary incontinence तो नहीं है, तो महिलाओं में bonus test होता है, जिसको कि हम करत हैं देखने के लिए कि यह और एक्टिव लैडर है या फिर यह stress urinary incontinence तो नहीं है और इसके अलावा हमें urine flow test करना वड़ता है, पुर्शों में जहां पर की prostate की problem आ सकती है, तो देखने के लिए की flow कैसा है और कितना urine रुक रहा है, तो यह test रहते हैं, जो कि हम करते हैं, प प्रॉस्टेट बढ़ाता है, उसमें हम PSA का test भी करते हैं, 50 years के बाद अगर यह symptoms आ रहे हैं, तो ओए बी के विकास के लिए बढ़ा हुआ वजन या unhealthy food जविदार हो सकता है, इस समस्यर से बचने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए, तो देखिए, ओवर एक्टिव इक टॉक्सिकेशन हो सकता है, और आच से जास ग्लासिस से जादा आपको जरूरत नहीं हुटी पीने की, अगर आप बहुत जबादा एक्सरेंस कर रहे हैं, तो उसमें आपको एक लीटरे करीब उसमें बढ़ा सकते हैं, उसमें बहुत जादा हैं, तो इसके कारएं से बड़ा ब्लाडर एक्टर ब्लाडर के सब्सक्राइब चौता है कि अगर आप अलकॉहल का सेवन करते हैं, यह सब के सब डायूरेटिक होते हैं, ब्लाडर एक्टर ब्लाडर को बढ़ाते हैं, इसके इलावा अगर आप बहुत ज़्यादा कैफीन रिलेटर प्रॉडक्स ले करना होता है और इसको करने से हमारे जो सिंप्टम्स होते हैं और जो रोग है उसके निदान में इसमें मदद पर धेरू जानकार्या देने के लिए बहुत धन्यवाद अब मुझे दीजे जाज़त नमस्कार